तो गाइस आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप Groww एप्लीकेशन में autopay kaise cancel करेंगे, autopay को कैसे बंद करेंगे। आप यहां पर देख सकते हैं कि मैंने एक एसआईपी स्टार्ट किया है और एसआईपी स्टार्ट करने के बाद autopay को मैंने यहां पर एक्टिव कर रखा है। तो इसे कैसे डीएक्टिवेट करेंगे, क्योंकि इन केस अगर मेरे खाते में पैसा नहीं रहा जिस दिन एसआईपी कटना है तो उस दिन अगर autopay आपका इनेबल रहेगा तो उस दिन अगर पैसा नहीं रहा आपके खाते में जितना autopay के थ्रू कटना है तो ऐसे केस में आपके ऊपर बाउंस बैक का चार्जेस भी लग सकते हैं। तो इससे बचने के लिए आप लोग autopay को कैसे डिसेबल करेंगे, कैसे कैंसिल करेंगे, ये प्रोसेस आप लोग को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, जिससे कि आप लोग को सही और सटीक जानकारी मिल सके। इसके लिए सिंपली यहाँ से बैक करेंगे। बैक करने के बाद सिंपली आप लोग अपना म्यूचुअल फंड वाला जो यहाँ पर ऊपर में आइकन है, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड शो करता है। जिसके बाद आप लोग को यहाँ पर बैंक डिटेल्स वाले पर सिंपली क्लिक करना है यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद आप लोग जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो भी आपका बैंक अकाउंट यहाँ पर लिंक रहेगा उसका डिटेल आ जाएगा यहाँ पर, जो कि प्राइमरी बैंक है, सेकेंडरी बैंक है, किस तरीके से बैंक है यहाँ पर लिंक है, वो कंप्लीट प्रोसेस आप लोगों के सामने आ जाएगा। इसके बाद सिंपली आप लोगों को यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे करके यहाँ से आप लोग जो है कि इसे डिलीट भी कर सकते हैं। लेकिन आप लोगों को सिंपली ये जो बैंक है इसी बैंक के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर जो है कि डिटेल, इसके बाद आपका सारा डिटेल यहाँ पर आ जाएगा कि कौन सा बैंक अकाउंट है, आपका IFSC code, branch name, plus आपका autopay का मेथड भी यहाँ पर शो हो जाएगा, जो भी आपने autopay को इनेबल किया होगा, आपने अप्रूव किया होगा ऑनलाइन, ठीक है। तो इसे कैसे आप लोग को डिलीट करना है, डिलीट करने के लिए आप लोग को यहाँ पर जो थ्री बटन दिख रहा है सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोग के सामने यहाँ पर दो ऑप्शन आता है, पहला मेक प्राइमरी, सेकंड डिलीट, ठीक है। तो आप लोग को डिलीट करना है, चूंकि सिंपली डिलीट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोबारा से कंफर्म करने के लिए बोला जाता है कि आप लोग जो है कि वास्तव में डिलीट करना चाहते हैं, डिलीट autopay। तो देखिए अगर आप लोग को बाउंस बैक चार्जेस से बचना है, यानी कि देखिए बाउंस बैक चार्जेस क्या होता है, देखिए बैंक ने तो आपको, आपने बैंक को तो अलाउ कर दिया कि हाँ जब भी इंस्टॉलमेंट का डेटा है तो मेरे जो है कि खाते से आप इतना पैसा काट लेना, जो भी मतलब कि आपने फुल परमिशन दे दिया है। लेकिन अगर इन केस जितना autopay के थ्रू पेमेंट अगर कटना है उतना अगर आपके अमाउंट में अकाउंट में अगर राशि नहीं रहा तो आप लोग का जो है कि बैंक की तरफ से बाउंस बैक का चार्जेस लगने लगते हैं, ठीक है। तो इस चार्जेस से बचने के लिए आप लोग autopay को डिसेबल कर दीजिए और जब भी एसआईपी का डेटा है तो मैनुअली पेमेंट कीजिए, बेहतर रहेगा, ठीक है। तो सिंपली या फिर आपके खाते में हमेशा पैसा रहता हो तो आप लोग इनेबल ही रहने दीजिए। इसके बाद सिंपली आप लोग को यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे अगर आप लोग को इसे डिलीट करना है तो, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंडेट हैज एक्टिव लिखा हुआ है, ठीक है। साथ में यहाँ पर जो है कि डिलीट नहीं हो रहा है, ठीक है। नीचे लिखा हुआ है mandate has active SIP loans can not be deleted. तो इसके लिए सिंपली का जो यहाँ पर पाँच सौ रुपये का एसआईपी मैंने कर रखा है, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। ऊपर टॉप में जो कैंसिल एसआईपी लिखा हुआ है, ठीक है, कैंसिल एसआईपी, ठीक है, इसी कैंसिल एसआईपी पर क्लिक करेंगे। और इसके बाद यहाँ पर दो ऑप्शन आता है, Cancel this S I P and skip instalment, ठीक है। तो यहाँ पर अगर कैंसिल करना चाहते हैं, autopay को डिलीट करना चाहते हो तो कैंसिल एसआईपी पर क्लिक करेंगे और कंफर्म कैंसिल पर क्लिक करेंगे और आपका जो एसआईपी का कैंसिलेशन है, रिक्वेस्ट है, वो रिक्वेस्टेड हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, ये यहाँ पर रिक्वेस्टेड हो चुका है, ठीक। तो यहाँ से गॉट it पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ पर देखेंगे कि आपका जो एसआईपी है कैंसिलेशन में यहाँ पर हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा सेगमेंट कैंसिलेशन इन प्रोग्रेस अब हो चुका है, ठीक है। और जो है कि सेकंड एसआईपी है, ठीक है, सेकंड एसआईपी है, इस पर भी क्लिक करके आप लोग भी इसे जो है कि कर सकते हैं, ठीक है। एडिट एसआईपी, तो सबसे टॉप पर क्लिक करेंगे। कैंसिलेशन ऑलरेडी मैंने कैंसिल कर रखा है, ये भी कैंसिलेशन इन प्रोग्रेस है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक। तो इस तरीके से आप लोग, आप लोग का जैसे ही एसआईपी कैंसिल हो जाएगा तो आप लोग बहुत ही आसानी से autopay को डिलीट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आएंगे, ठीक, बैंक पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर थ्री बिंदु पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे तो आपका autopay डिलीट हो जाएगा।